कहानी की शुरुआत में ही हम पाँच साल के कृष्णा मेहरा को देखते हैं, जो कि साइंटिस्ट रोहित मेहरा और उनकी पत्नी निशा मेहरा की इकलौता बेटा था। और हम देखते हैं कि रोहित और निशा की मौत हो चुकी है और कृष्णा अपनी दादी सोनिया के पास ही रहता है। और धीरे-धीरे हम देखते हैं कि सोनिया को ये बात पता चलती है कि कृष्णा कोई मामूली बच्चा नहीं है। यहाँ से जाने के बाद जादू ने रोहित को अपनी जो सारी शक्तियाँ देकर गया था, वही शक्तियाँ कृष्णा को अब रोहित से भी मिला है। और इसके बाद कृष्णा के स्कूल के प्रिंसिपल भी सोनिया को कहते हैं कि वो लोग कृष्णा का एक आईक्यू टेस्ट लेना चाहते हैं। और टेस्ट के वक्त सोनिया देखती है कि कृष्णा सारे आंसर्स सही दे रहा था और वो डर कर कृष्णा को वहीं से ही लेकर चली जाती है। और उनके डर का एक वजह भी था। दरअसल उनका बेटा रोहित एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन चुका था और फिर उसे एक और साइंटिस्ट एक साथ काम करने के लिए बुलाते हैं। और फिर सोनिया को पता चलता है कि शायद वहीं पर ही रोहित के साथ कुछ हुआ है और कोई उसकी शक्तियों का गलत इस्तेमाल करना चाह रहा था। और सोनिया को ये डर था कि शायद कृष्णा के शक्तियों के बारे में पता चलने के बाद कोई उसके साथ भी कुछ बुरा ना कर दे, इसीलिए सोनिया कृष्णा को शहर से दूर एक छोटे से गांव में ले जाकर वहीं पर ही उसे बड़ा करने लगती है। और इसके बाद धीरे-धीरे बहुत साल बीत जाते हैं और कृष्णा अब बड़ा हो चुका था और वो उसी गांव में अपने दादी के साथ अभी भी रहता है। और कृष्णा के इन्हीं शक्तियों के वजह से वहाँ के लोगों को लगता था कि कृष्णा काफ़ी अलग है। इसके बाद ही अचानक वहाँ पर शहर से एक ग्रुप घूमने के लिए आता है और वहीं पर ही कृष्णा प्रिया नाम की एक लड़की को देखता है और प्रिया को देखते ही कृष्णा को वो काफ़ी पसंद आ जाती है। और पहली बार जब वो लोग मिले थे तब कृष्णा अपनी शक्तियों के जरिए प्रिया की जान बचाता है और कृष्णा को ऐसा करते हुए देखकर प्रिया को भी काफ़ी हैरानी होती है। इसके बाद कृष्णा और उन लोगों के टूरिस्ट गाइड मिलकर उन लोगों को भूत का डर दिखाते हैं, लेकिन पहले वो लोग इन सारी बातों पर यकीन नहीं करते। लेकिन फिर एक दिन कृष्णा को वो लोग उसके शक्तियों को इस्तेमाल करते हुए देखते हैं और जो देखकर वो सब काफ़ी डर जाते हैं और वहाँ से जल्द से जल्द जाने का फैसला करते हैं। लेकिन इसके बाद कृष्णा उन लोगों के सामने आता है और वो अपने मजाक के बारे में कहता है। इसके बाद कृष्णा की इन लोगों के साथ अच्छी दोस्ती हो जाती है और जितने दिन वो लोग यहाँ पर रहते हैं कृष्णा भी उन लोगों के साथ रहता है। तो दूसरी तरफ प्रिया और कृष्णा भी एक दूसरे के बहुत अच्छे दोस्त बन जाते हैं और कृष्णा प्रिया को अपनी दादी से भी मिलवाता है।
फिर प्रिया और उसका ग्रुप वहाँ से चले जाते हैं और कृष्णा को इस बात से बहुत ही दुख पहुँचता है क्योंकि वो प्रिया से प्यार करने लगा था। वहाँ से जाने के बाद प्रिया सिंगापुर लौट जाती है और अपने ऑफिस ज्वाइन करने के बाद ही प्रिया और उसके फ्रेंड हनी को उनके बॉस ऑफिस से निकाल देते हैं क्योंकि उन लोगों ने अपनी छुट्टियों से ज़्यादा वक्त बाहर बिताया था। लेकिन फिर हनी उन लोगों का जॉब बचाने के लिए उनके बॉस से कहती है कि उनकी छुट्टियां खत्म होने के बाद ही उन लोगों ने अपना काम करना शुरू कर दिया था और वो लोग कृष्णा और उसके शक्तियों के बारे में अपने बॉस को कहती है। वो कहती है कि अगर कृष्णा उन लोगों के टीवी शो में आएगा तो उन लोगों के शो का टीआरपी कितना बढ़ जाएगा। और ये सुनकर उनके बॉस उन लोगों को वापस जॉब पे रख लेते हैं और कृष्णा को इंडिया से सिंगापुर बुलाने के लिए कहते हैं। लेकिन इसके बाद प्रिया बहुत ही परेशान हो जाती है क्योंकि उसे पता था कि कृष्णा अपने दादी को छोड़कर कहीं पर भी नहीं आएगा। और हनी प्रिया को कहती है कि उसे पता है कि कृष्णा उसे बहुत पसंद करता है और अब प्रिया ही उसे किसी बहाने से सिंगापुर बुला सकती है। इसके बाद हनी और प्रिया मिलकर प्लान बनाते हैं और प्रिया कृष्णा को कॉल कर कर कहती है कि वो भी उसे प्यार करती है और उसकी माँ उन लोगों की शादी के लिए तभी मानेगी जब कृष्णा सिंगापुर आकर प्रिया के माँ से मिलेगा। और ये बात सुनकर कृष्णा थोड़ा परेशान हो जाता है, लेकिन फिर वो अपने दादी से जाकर कहता है इसके बारे में, लेकिन उसकी दादी इसके लिए मना कर देती है, जो सुनकर कृष्णा बहुत ही गुस्सा हो जाता है और वो अपने दादी को मतलबी कहता है। उसे लगता है कि उसकी दादी हमेशा उसे अपने पास कैद कर कर रखना चाहती है। और ये सारी बातें सुनकर कृष्णा की दादी को बहुत बुरा लगता है। लेकिन फिर कृष्णा जब थोड़ा शांत होता है तो उसकी दादी उसे उसके पेरेंट्स की कहानी सुनाते हैं कि कैसे उसके पिता रोहित और उसकी माँ निशा को जादू मिला था और कैसे जादू ने अपनी शक्तियाँ रोहित को दिया था और फिर जादू चला गया था। लेकिन इसके बाद उन्हीं शक्तियों की वजह से कृष्णा एक बहुत बड़ा साइंटिस्ट बन जाता है और फिर उसे सिंगापुर से ही सिद्धांत आर्या नाम के एक और साइंटिस्ट बुलाते हैं और फिर वो दोनों मिलकर फ्यूचर देखने वाला एक मशीन बनाने की कोशिश किया था। लेकिन फिर एक दिन अचानक सोनिया को कॉल आता है कि उनके बेटे की मौत हो चुकी है। ये बात सुनकर वो काफ़ी हैरान होती है। उस वक्त निशा प्रेग्नेंट थी और उसे भी जब रोहित की मौत की खबर मिलती है तो वो इस सदमे को बर्दाश्त नहीं कर पाती और कुछ दिनों में उसकी भी मौत हो जाती है। और जब सोनिया को ये पता चला कि कृष्णा में भी उसके पिता की सारी शक्तियाँ हैं तो वो कृष्णा को भी खोना नहीं चाहती थी, इसीलिए वो कृष्णा को यहाँ पर लेकर आ गई। और ये सारी बातें सुनकर कृष्णा को बहुत बुरा लगता है और उसे अपनी गलती का एहसास होता है। लेकिन इसके बाद सोनिया कृष्णा को सिंगापुर जाने देने के लिए राजी हो जाती है और कृष्णा जाने से पहले अपने दादी को प्रॉमिस करता है कि वो वहाँ पर अपनी शक्तियों के बारे में किसी को भी नहीं पता चलने देगा। इसके बाद कृष्णा सिंगापुर पहुँचता है और प्रिया से मिलता है, लेकिन प्रिया कृष्णा को ये बहाना देती है कि उसकी माँ कुछ दिनों के लिए बाहर गई है, वो जब तक वापस ना लौट आए तब तक कृष्णा को यहीं पर ही रहना पड़ेगा और कृष्णा ना चाहते हुए भी ये बात मान लेता है। इसके बाद एक दिन प्रिया और हनी दोनों कृष्णा को अपने शो के शूटिंग पर लेकर जाते हैं और वहाँ पर जाकर कृष्णा को ये पता चलता है कि प्रिया उसे शूटिंग दिखाने नहीं बल्कि कृष्णा पर ही एक प्रोग्राम बनाने के लिए लेकर आई है और कृष्णा ने उस गांव में उन लोगों को जो कुछ भी कारनामा करके दिखाया है उसे यहाँ पर भी वही करना पड़ेगा। कृष्णा बहुत मना करता है लेकिन प्रिया उसे रिक्वेस्ट करती है और वो शूटिंग के लिए मान जाता है, लेकिन वो अपने किसी भी शक्तियों का इस्तेमाल नहीं करता, जिसके वजह से प्रिया और हनी जो चाहते थे वो नहीं होता और उन लोगों के बॉस उन पर काफी गुस्सा हो जाते हैं और प्रिया कृष्णा पर गुस्सा हो जाती है। इसके बाद कृष्णा क्रिश्चियन नाम के एक लड़के से मिलता है। वो सर्कस में परफॉर्म करता है और अपने छोटी बहन के लेग की सर्जरी के लिए वो एक्स्ट्रा काम भी करता था। और स्ट्रीट में ऐसा ही एक दिन परफॉर्म करते हुए क्रिश्चियन का छोटा सा एक्सीडेंट हो जाता है, जिसके बाद उसकी जगह कृष्णा परफॉर्म करता है। और वहीं पर ही क्रिश्चियन और कृष्णा की मुलाकात होती है और क्रिश्चियन कृष्णा को एक दिन अपने सर्कस में इनवाइट करता है और फिर कृष्णा प्रिया को लेकर क्रिश्चियन के सर्कस में जाता है और वहाँ पर वो लोग काफी एंजॉय करते हैं, लेकिन इसके बाद ही सर्कस में आग लग जाती है और सारे लोग इधर-उधर भागने लगते हैं। कृष्णा किसी तरीके से प्रिया को बचा कर लेकर आता है, लेकिन वो देखता है कि अंदर काफी सारे छोटे बच्चे फंसे हुए हैं। वो उन लोगों की मदद करना चाहता था, लेकिन उसे ये बात भी याद आती है कि उसने अपने दादी से प्रॉमिस किया था कि वो अपनी शक्तियों के बारे में दुनिया में किसी को भी पता चलने नहीं देगा और इसीलिए वो वहाँ पर पड़ा हुआ एक ब्लैक कलर का मास्क पहन लेता है और अपने जैकेट को उल्टा करके पहनता है। और इसी तरह क्रिश की आइडेंटिटी से कृष्णा वहाँ पर सभी लोगों की जान बचाता है, जिसके बाद क्रिश काफी पॉपुलर हो जाता है। तो दूसरी तरफ प्रिया उस दिन बेहोश हो गई थी, इसीलिए उसने कुछ देखा तो नहीं था, लेकिन उसे शक था कि शायद कृष्णा ही क्रिश है। इसीलिए वो इस बात को साबित करने के लिए कुछ भाड़े के गुंडों के मदद से कृष्णा की असलियत को सामने लाना चाहती थी, लेकिन वहाँ पर कुछ असली गुंडे आ जाते हैं और कृष्णा भी अपने पावर्स का इस्तेमाल नहीं करता, इसलिए उन दोनों के साथ एक छोटा सा हादसा हो जाता है। लेकिन बाद में कृष्णा फिर से क्रिश के भेष में उन सारे गुंडों से फाइट करता है और तभी क्रिश्चियन कृष्णा को देख लेता है और उसे पता चल जाता है कि असल में कृष्णा ही क्रिश है। लेकिन कृष्णा क्रिश्चियन को कहता है कि क्रिश वो नहीं बल्कि क्रिश्चियन ही है और क्रिश को जो रिवॉर्ड देने का फैसला हुआ था, अगर वो रिवॉर्ड क्रिश्चियन को मिलेगा तो वो अपने बहन के लिए की सर्जरी करवा सकता है। और इसके बाद दुनिया के सामने ये आता है कि क्रिश्चियन ही क्रिश्चियन और उसे रिवॉर्ड दिया जाता है। तो दूसरी तरफ ये देखा जाता है कि प्रिया भी अब कृष्णा से प्यार करने लगी थी और फिर एक दिन वो अपने कुछ पुराने वीडियोस देख रही थी, तभी उन्हीं वीडियो में से अचानक ये वीडियो उसे दिखता है जब कृष्णा सर्कस में वो ब्लैक मास्क पहन रहे थे। और ये बात जानने के बाद प्रिया और हनी दोनों ही बहुत ही ज्यादा हैरान होते हैं और वो दोनों कृष्णा को बिना बताए ही वो वीडियो टीवी पे रिलीज करने का फैसला करते हैं। लेकिन कृष्णा उन लोगों की बातें सुन लेता है और वो प्रिया को बहुत ही गलत समझता है। कृष्णा को ये भी पता चल जाता है कि दरअसल प्रिया ने उसे झूठ कहकर सिंगापुर बुलाया था। प्रिया के माँ को कृष्णा के बारे में कुछ पता ही नहीं है। इसके बाद कृष्णा को समझ में आता है कि उसकी दादी सही कहती थी और वो यहाँ से इंडिया वापस जाने का तैयारी कर रहा था। लेकिन प्रिया उससे मिलने के लिए आती है और उसे सारी बातें कहती है, लेकिन कृष्णा उसे मना करता है और वो कहता है उसने अपने दादी से प्रॉमिस किया था कि वो ऐसा कुछ भी नहीं करेगा। और इन सारी बातों को लेकर प्रिया और कृष्णा में झगड़ा हो जाता है और कृष्णा प्रिया को अपने पेरेंट्स की सारी कहानी सुनाता है और ये सारी बातें सुनकर प्रिया को भी अपनी गलती का एहसास होता है। इसके बाद कृष्णा वहाँ से जाने के लिए निकल पड़ता है तो दूसरी तरफ प्रिया इस टेलीकास्ट को रोकने के लिए अपने बॉस के पास जाती है, जो कि उस वक्त साइंटिस्ट सिद्धांत आर्या के एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की मीटिंग में थी। और वहीं पर ही प्रिया के साथ विक्रम की मुलाकात होती है। विक्रम दरअसल सिद्धांत आर्या के लिए ही काम करता है और विक्रम प्रिया को देखकर पहचान लेता है और फिर ये पता चलता है कि बरसों से विक्रम कृष्णा को ढूंढ रहा था। यहाँ तक कि कृष्णा कसौली में जिस स्कूल में पढ़ता था वहाँ के प्रिंसिपल से भी वो काफी बार मिल चुके हैं, लेकिन उन्होंने सोनिया के कहने पर कभी भी कृष्णा उनका पता विक्रम को नहीं दिया। और फिर प्रिया विक्रम को ले जाकर कृष्णा को रोकती है और विक्रम कृष्णा को कहते हैं कि कृष्णा के पिता रोहित अभी भी जिंदा है। और फिर वो बहुत साल पहले की एक बात कृष्णा को कहते हैं। दरअसल कृष्णा जब सिंगापुर आया था, सिद्धांत आर्या ने कृष्णा को कहा था कि वो दोनों मिलकर फ्यूचर देखने वाला एक मशीन बनाएंगे जिससे कि फ्यूचर में होने वाले बहुत सारे खतरनाक चीजों को वो लोग रोक सकते हैं। और ये बात सुनकर कृष्णा भी इसके लिए तैयार हो जाते हैं और बहुत मेहनतों के बाद वो ये मशीन बनाने में कामयाब भी होते हैं। और इसी दौरान विक्रम और रोहित की अच्छी दोस्ती हो जाती है। इसके बाद जब वो पहली बार रोहित इस मशीन में अपना फ्यूचर देखता है तो उसे पता चलता है कि सिद्धांत आर्या ये मशीन खत्म होने के बाद रोहित को मारने की कोशिश करेगा और ये देखकर वो काफी हैरान हो जाता है। इसके बाद रोहित फैसला करता है कि वो यहाँ से जल्द से जल्द निकल जाएगा, लेकिन जाने से पहले वो ये सारी मशीन तोड़ देता है ताकि सिद्धांत आर्या इसका कोई गलत इस्तेमाल ना कर सके। लेकिन वो जब ये सब कुछ कर रहा था तभी वहाँ पर सिद्धांत आ जाता है और रोहित को गोली मार देता है। और सिद्धांत सोचता है कि वो ये सारे जो पार्ट्स है इससे नया मशीन बना लेगा, लेकिन विक्रम सिद्धांत को कहता है कि रोहित को मार डालने के बाद वो ये नया कंप्यूटर नहीं बना सकते क्योंकि ये कंप्यूटर एक्सेस करने के लिए रोहित के आंखें और उसके दिल की धड़कन की ज़रूरत पड़ेगी। जिसके बाद सिद्धांत आर्या रोहित को जिंदा रखते हैं और उसे अपना कैदी बनाकर रखते हैं। और अब इतने सालों बाद फाइनली वो लोग ये मशीन बनाने में कामयाब हो चुके थे और कुछ ही दिनों में वो लोग ये कंप्यूटर एक्सेस भी कर लेंगे, जिसके बाद वो लोग रोहित को मार डालेंगे। और ये सारी बातें सुनकर कृष्णा तय करता है कि वो अपने पिता को किसी न किसी तरीके से बचा कर ही रहेगा। तो दूसरी तरफ हम सिद्धांत आर्या और रोहित को देखते हैं और सिद्धांत आर्या रोहित को कहते हैं कि जो मशीन रोहित ने कुछ महीनों में बना दिया था वो मशीन उसके बहुत बड़े बड़े साइंटिस्ट को बनाने में 20 साल से भी ऊपर का समय लग चुका है और फाइनली अब ये कंप्यूटर बन के तैयार हो चुका है और वो रोहित के मदद से उस कंप्यूटर को एक्सेस करते हैं। और सिद्धांत आर्या सबसे पहले अपना ही फ्यूचर देखते हैं। वो देखते हैं कि क्रिश के हाथों उनकी मौत है और ये बात देखकर वो बहुत ही हैरान होते हैं, लेकिन फिर वो तय करते हैं कि वो क्रिश को जाकर मार डालेंगे और दुनिया के सामने क्रिश्चियन ही क्रिश था और इसीलिए सिद्धांत आर्या जाकर क्रिश्चियन को मार डालते हैं और कृष्णा वहां पर पहुंचकर देखता है कि क्रिश्चियन की मौत हो चुकी है। इसके बाद कृष्णा विक्रम की मदद से सिद्धांत आर्या जिस आइलैंड में ये सारे काम कर रहा था वहां पर पहुंचता है और वहां पर उसके काफी सारे गुंडों के साथ कृष्णा की फाइट होती है। कृष्णा उन सब से लिपट कर जब तक सिद्धांत तक पहुंचेगा तो उससे पहले ही सिद्धांत ने विक्रम को मार डाला था और प्रिया और रोहित को गन पॉइंट पे रखकर कृष्णा को डराता है और वो जानना चाहता था कि आखिर कृष्णा रोहित को क्यों बचाना चाहता है। इसके बाद सिद्धांत रोहित और प्रिया पर गोली चला देता है, लेकिन कृष्णा उन दोनों को ही बचा लेता है और सिद्धांत को बहुत ही मारता है। और उसके मरने से पहले कृष्णा अपना मास्क उतारता है और सिद्धांत देखता है कि रोहित और कृष्णा एक जैसे ही दिखते हैं। इसके बाद उसकी मौत हो जाती है और फाइनली कृष्णा अपने पिता रोहित से मिलता है। इसके बाद कृष्णा और प्रिया दोनों रोहित को इंडिया वापस लेकर आते हैं और इतने सालों बाद सोनिया को ये पता चलता है कि उनका बेटा जिंदा है और वो अपने बेटे को देखकर बहुत ज्यादा खुश होते हैं। और इसके बाद रात को रोहित अपने पिता के वही स्पेशल कंप्यूटर यूज करके अपने फ्रेंड जादू के साथ कांटेक्ट करता है और वो लोग आसमान में जादू का स्पेस शिप देखते हैं और रोहित अपने फ्रेंड जादू को थैंक यू कहता है और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ही खत्म हो जाती है।